उमा सहित भगवान शिव का प्राकत्य उनके द्वारा अपने स्वरूप का विवेचन तथा ब्रह्म्हा अधी तीनों देवताओं की एकता का प्रतिपादन ब्रह्मह जी कहते हैं नारद भगवान विश्णु के द्वारा की हुई अपनी इस्तुती सुनकर करुणा निधिव महिश्वर बड़े प्रसन्न हुए और उमा देवी के साथ सहसा वहाँ प्रकट हो गए उस समय उनके पांच मुख प्रतेक मुख में तीन तीन नेतर शोभा पाते थे भाल देश में चंद्रमा का मुकुट्षो शोभित था सिर्पर जटा धारन किये हुए गौरुबर्ण विशाल नेतर शिव ने अपने संपुन अंगों में बिभूत ती लगा रखी थी उनकी दस भुजाएं थी कंठ में नील चिन्न था उनके शरी अंग समस्त आभूशन से भी भूर्शित थे उस सरवांग सुन्दर शिव के मस्तक भस मैत्रपुंड से अंकित थे ऐसे विशेशनों से युक्त परमेश्वर महादेव को भगवती उमा के साथ उपस्सित देख मैंने और भगवान विश्णू ने पुना प्रिय बचनों द्वारा उनकी इस्तूती की तब पाप हारी करुणा कर भगवान महेश्वर ने प्रसने चित होकर उन शिरी विश्णू देव को शास रूप से बेद का उपदेश सुनाया मुने उसके बाद शिव ने परमात्मा शिरी हरी को गुहा ग्यान प्रदान किया फिर उन परमात्मा ने क्रपा करके मुझे भी वह ग्यान दिया बेद का ग्यान प्राप्त करके कृतार्थ हुए भगवान विश्णू ने मेरे साथ हाथ जोड़कर महेश्वर को नमशकार करके पुनहें उनसे पूजन की बिधी बताने तथा सद्यूपद्यों इस देने की प्रात्ना की ब्रह्मा जी कहते हैं मुने शिरी हरी की यह बात सुनकर अत्यंत प्रसन्य हुए करुना निधान भगवान शिव ने प्रिती पूर्वक यह बात कही मैं तुम दोनों की भक्ति से निश्यत ही बहुत प्रसन्न हूँ तुम लोग मुझ महादेव की ओर देखो इस समय तुम्हें मेरा स्वरूप जैसा दिखाई देता है वैसा ही रोप का प्रैतन पूर्वक पूजन चिंतन करना चाहिए तुम दोनों महाबली हो और मेरी स्वरूप भूता प्रकटी से प्रकट हुए हो मुझ सर्वेश्वर के दाय वाय अंगों से तुम्हारा प्रादुर्भाव हुआ है ये लोग पितामाह ब्रम्हा मेरे दाहे पाश्व से उत्पन हुए है और तुम विश्णू मुझ परमात्मा के बांग पार्थ से प्रकट हुए हो मैं तुम दोनों पर भली भाती प्रसन हुँ और तुम्हें मनों वांचित वर देता हुँ मेरी आग्या से तुम दोनों की मुझ में सुदर भक्ती है ब्राम्हन तुम मेरी आग्या का पालन करते हुए जगत के सिस्ट्री करो वत्स विश्णू तुम इस चराचर जगत का पालन करते रहो ऐसा कहकर भगवान शंकर ने हमें पूजा की उत्तम विधी प्रदान की जिसके अनुशार पूजित होने पर वे पूजक को अनेक प्रकार के फल देते हैं शंभू की उप्युक्त बात सुनकर मेरे सहिश शिरी हरी ने महेश्वर को हाथ जुड़कर प्रणाम करके कहा प्रभू यदि हमारे प्रती आप के रहिदय में प्रिती उत्तुपन हुई है और यदि आप हमें वर देना आवश्चक समझते हैं तो हम यही बर मांगते हैं कि आप में हम दोनों की सदा अनन्य और आविचल भक्ती बनी रहे ब्रह्मा जी कहते हैं मुने शिरी हरी की यह बात सुनकर भगवान हर ने पुना मस्तक जुका कर प्रणाम करके हाथ जोड़े खड़े हुए उन नारायन देव से कहा मैं स्रिस्टी पालन और सहार का करता हूँ सगुण और निर्गुण हुए तथा सच्चदा नन्सवरूप निर्विकार पर ब्रह्मा पर मात्मा हूँ विष्णु स्रिस्टी रक्षा और प्रले रूप गुणोज अथवा कार्यों के भेट से ही ब्रह्मा विष्णु और रुद्र के नाम धारन करके तियन स्वरूपों में भीभक्त हुआ हूँ वास्ताओं में मैं सदा निश्कल हूँ विष्णु तुमने और ब्रह्मा ने मेरे अवतार के नेमित जो इस्तूती की है तुम्हारे उस प्रात्ना को मैं अवश्य सच्छी करूँगा क्यूकि मैं भक्त वच्सल हूँ ब्राम्हन मेरा ऐसा है परमुत्कृस्ट रूप तुम्हारे शरीर से इस लोक में प्रकट होगा जो नाम से रुद्र कहलाएगा रुद्र के सामर्थ मुझ में कम नहीं होगी जो मैं हूँ वही यह रुद्र है पूजा की बीदी विधान के द्रस्टी से भी मुझ में और उसमें कोई अंतर नहीं है जैसे जोती का जल आदी के साथ संपर्क होने पर भी उसमें इस परशदोष नहीं लगता उसी प्रकार मुझ निर्गुण परमात्मा को भी किसी के संयोग से बंधन नहीं प्राप्त होता यह मेरा शिव रूप है जब रुद्र प्रकट होंगे तब भी भी शिव के तुल्ले होंगे महामुने उनमें और शिव के परायपन का भेद नहीं करना चाहिए वास्ताओं में एक ही रूप में सब जगत में व्यवहार निर्वाह के लिए दो रूप में विभक्त हो गया अतर शिव और रुद्र में कभी भेद बुद्धी नहीं करनी चाहिए वास्ताओं में सारा द्रश ही मेरे विचार से शिव रूप है मैं तुम ब्राम्हा तथा जो इरुद्र प्रकट हुए हैं वे सब के सब एक रूप है इनमें भेद नहीं है भेद मानने पर अवश ही बंधन होगा तथा भी मेरा शिव रूप ही सनातन है यही सदा सब रूपों का मूलभूत कहा गया है यह सत्य, ज्यान और अनन्त ब्राम्हा है ऐसा जानका सदा मेरे मंद में यथार्थ स्वरूप का दर्शन करना चाहिए ब्राम्हन, सुनो, मैं तुम्हें एक गोपनिय बात बता रहा हूँ मैं सोयम ब्राम्हा जी की भृकुटी से प्रकट होंगा गुणों में भी मेरा प्राकट कहा गया है जैसा कि लोगों ने कहा है, हर तामस प्रकटि के हैं वास्तों में, उस रूप में अहंकार का वर्णन हुआ है उस अहंकार को केवल तामस ही नहीं, वैकारिक, सात्विक भी समझना चाहिए यह तामस और सात्विक आदी, भेत केवल नामात्र का है, वस्तुता नहीं है वास्तों में हर को तामस नहीं कहा जा सकता ब्रामःन इस कारण से तुम्हें ऐसा करना चाहिए, तुम तो इस स्रुस्ट्री के निर्माता वनो और शीरिहरी इसका पालन करें तथा मेरे अंश से प्रकट होने वाले जो रुद्र हैं वे इनका प्रले करने वाले होंगे ये जो उमा नाम से विख्यात परमेश्वरी प्रकति देवी हैं इन्हे की शक्ति भूता, बाम देवी, ब्रमा जी का सेवन करेंगी फिर इन प्रकति देवी से बहां जो दूसरी शक्ति प्रकत होगी वे लक्षवी रूप से भगवान विश्णू का आश्रे लेगी तद अंतरपुन्ह काले नाम से जो तीसरी शक्ति प्रकत होगी वे निश्चे ही मेरे अंशिभूत रुदर देव को प्राप्थ होगी वे कारे सिध्यों के लिए बहां जोती रूप में प्रकत होगी इस प्रकार मैंने देवी के शुप सवरूपा पराशक्तियों का परिचय दिया उनका कारे क्रमशह स्रस्टी पालन और सहारकन समपादन ही है सुर्श्रेस्ट ये सब के सब मेरी प्रिया प्रकति देवी की अंशिभूता है हरे तुम लक्षिमी का सहारा लेकर कारे करो ब्रामण तुम्हें प्रकति के अंशिभूता बागी देवी को पाकर मेरी आग्या के अनुसार मन से स्रिस्टी कारे का संचालन करना चाहिए मैं अपनी प्रिया के अंश भूता पराग परकाले का आश्रय ले रुद्र रूप में प्रलाय सम्मन्थी उत्तम कारे करूँगा तुम सब लोग अवश्य हे संपुन आश्रोमों में तथा उनसे भिन्य अन्याय विभिध कारियों द्वारा चारों वर्णों से भरे हुए लोग की स्रिस्टी एवं रक्षा आदी करके सुख पाओगे हरे तुम ज्यान विज्यान से संपन्य तथा संपुन लोकों के हितेशी हो अतहर अब मेरी आग्या पाकर जगत में सब लोगों के लिए मुक्ति दाता बनो मेरा दर्शन होने से जो फल प्राप्त होता है भही तुम्हारा दर्शन होने पर भी होगा मेरी यह बात सत्य है सत्य है इसमें शंशय के लिए इस्थान नहीं है मेरे हिर्दय में विश्णु है और विश्णु के हिर्दय में मैं हूँ जो इन दोनों के अंतर को नहीं समझता बही मुझे विशेश प्रिय है शिरी हरी मेरे बाय अंग से प्रकट हुए ब्रह्मा का दाहिने अंग से प्राकट हुआ है और महा प्रलैंक कारी विश्वात्मा रुद्र मेरे हिर्दय से प्रादुर्भूत होंगे विश्णु मैं और श्रस्टी पालन और सहार करने वाले रज आदी विभित गुण द्वारा ब्रह्म्हा विश्णु और रुद्र नाम से प्रसिद्ध हो तीन रूपों में प्रथक प्रथक प्रकट होता हूँ साक्षात शिव गुणों से भी नहें विप्रकटि और पूर्षा से भी परे हैं आदुतिय नित्य अनन्त पून एबम निरंजन पर ब्रह्म्ह परमात्मा हैं तीनों लोकों का पालन करने वाले शिदेहरी भीतर तमो गुण और बाहर सब्द गुण धारन करते हैं त्रिलोकी का संहार करने वाले रुद्रदें भीतर सत्व गुण और बाहर तमो गुण धारन करते हैं तथा त्रिभुवन के शृष्टि करने वाले ब्रह्मह जी बाहर और भीतर से रजुगुन रही हैं इस प्रकार ब्रह्मा विष्णो तथा रुद्र इन तीन देवताओं में गुण हैं बरंतु शिव गुणातीत माने गए हैं। विश्णु तुम मेरी आग्या से इंश्रस्टी करता पिता महा का प्रसन्नता पूर्वक पालन करो। ऐसा करने से तीनों लोकों में पूझनिय हो जाओगे।